Hey guys welcome to the new video. दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का फिर से आज की इस नई वीडियो पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SBI के माइनर सेविंग अकाउंट के बारे में। माइनर सेविंग अकाउंट कैसे ओपन होता है, आप उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको बैंक को प्रोवाइड करने पड़ते हैं, एलिजिबिलिटी क्या होता है, क्या कोई आपको अमाउंट मेंटेन करना पड़ता है, सारा कुछ जो है डिटेल में आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। देखिए दोस्तों, माइनर अकाउंट तो काफ़ी सारे बैंक ओपन करते हैं, जैसे कि जितने भी बैंक हैं मेजर, जैसे कि अपना पंजाब नेशनल बैंक हो गया या फिर बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, या फिर हम प्राइवेट में सबसे बड़े बैंक की बात करें तो ICICI bank, HDFC bank, Axis bank भी ओपन करती है। लेकिन लोगों का जो है इंटरेस्ट होता है कि वो SBI में अकाउंट ओपन करे, खासकर माइनर सेविंग अकाउंट, क्योंकि इस जो अकाउंट होता है इसमें हमें बच्चे का अकाउंट ओपन करना होता है और हम नहीं चाहते हैं कि हमें कोई भी अमाउंट या कोई भी एक फिक्स अमाउंट हमें हमेशा आपको बैंक में जमा रखना पड़े एज एन एवरेज मेंटेन हमें करने के लिए। तो हम हमेशा चाहते हैं कि हमारा अकाउंट जो है वो जीरो बैलेंस रहे, क्योंकि ये बच्चे का अकाउंट है। तो मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि SBI जो है वो आपको ऑफर करती है जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट, जो माइनर अकाउंट्स होता है, और बाकी बैंक जो है हर जगह कहीं ना कहीं आपको 5000 या 2500 अमाउंट कुछ ऐसा देना पड़ता है। तो सबसे अच्छी खासियत तो SBI की यही हो गई कि ये जीरो बैलेंस जो है आपका अकाउंट रहता है। अब हम बात करें कि SBI में ऐसा क्या है और कौन-कौन से वेरिएंट के अकाउंट है। देखिए दो-, दोस्तों, सबसे पहले मैं जनरल सेंस की बात करूं तो जब भी आप किसी भी बच्चे का अकाउंट ओपन कराते हो तो आपके पास 2-3 डॉक्यूमेंट जरूरी होना चाहिए। जब भी बच्चे का अकाउंट ओपन होता है तो कभी भी बच्चे का अकाउंट सिंगल ओपन नहीं होता है। तो इस केस में क्या होता है दोस्तों कि बच्चे का जो है, आ, जो, आ, डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट होता है वो मैंडेटरी होता है, उसके बिहाफ पे अकाउंट ओपन होता है। प्लस गार्जियन जो उनके माता पिता है उनकी पूरी केवाईसी, मतलब उनका पैन कार्ड, उनका आधार कार्ड डिटेल लगता है। दोनों जब आप डॉक्यूमेंट साथ में देते हो तभी बच्चे का अंडर गार्जियनशिप अकाउंट या फिर आप उनको माइनर अकाउंट बोल सकते हो, वो ओपन होता है। आपने कब काफ़ी बार देखा होगा दोस्तों कि चेकबुक्स में नाम आता है, एग्जाम्पल बच्चे का नाम सोनू है और पिताजी का नाम मनोज कुमार है, तो Sonu under guardian U slash G और मनोज कुमार के नाम से रहता है। तो इसका मतलब ये है कि वो अकाउंट जो है माइनर अकाउंट है या फिर अंडर गार्जियनशिप अकाउंट है। अब हम बात करते हैं कि SBI में कौन-कौन से अकाउंट होते हैं। तो SBI में दो तरह के बच्चे के अकाउंट होते हैं। पहला होता है पहला कदम और दूसरा होता है पहली उड़ान। तो पहला कदम अकाउंट की बात करें तो दोस्तों, पहला कदम अकाउंट का ये होता है कि कोई भी एक बच्चा जिनकी उम्र 18 साल से कम होता है, जो माइनर है, उनको जो है गार्जियन के साथ अकाउंट ओपन करना होता है। मतलब गार्जियन के साथ आप अकाउंट ओपन करोगे और सारे राइट्स जो होते हैं उसमें बेसिकली वो गार्जियन के पास ही होते हैं। जो चेकबुक इशू होते हैं या फिर जो अपना पिक्चर डेबिट कार्ड, मतलब जिसमें बच्चे की फोटो होती है या एटीएम कार्ड बोल लो, वो जो है उनको जो ऑपरेट करते हैं वो गार्जियन ही ऑपरेट करते हैं। लेकिन दूसरा जो अकाउंट है, पहली उड़ान की बात करें तो पहली उड़ान जो एक अकाउंट है इसमें कोई भी माइनर बच्चे जिनकी उम्र 10 साल से ऊपर की होती है, चाहे वो लड़के हो या फिर लड़की हो, उस केस में जो राइट्स होते हैं, कुछ राइट्स जैसे कि डेबिट कार्ड यूज़ करने के राइट्स, कुछ अमाउंट तक का जो अमाउंट होता है आप डेबिट कार्ड पे यूज़ कर सकते हो, वो सिर्फ बच्चे को मिलता है। मतलब इसमें माइनर की की ही पर जो है पूरी अकाउंटेबिलिटी और डिपेंडेंसी होती है, लेकिन इस केस में माइनर की जो एज है वो 10 साल से ऊपर होनी चाहिए। तो ये दोनों अकाउंट में फ़र्क है। आप दोनों में से कोई भी अकाउंट जो है जो आपको सूटेबल लगता है आप SBI में, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में ओपन करवा सकते हो। अब हम बात करते हैं डॉक्यूमेंटेशन की दोस्तों, तो डॉक्यूमेंटेशन में दोनों अकाउंट में पहली कदम और पहला उड़ान, दोनों जो अपना अकाउंट है दोनों में आपको डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट बच्चे का लगता है और मेजर का जो गार्जियन है उनका पूरा डॉक्यूमेंटेशन लगता है, जैसे कि आधार कार्ड, पैन कार्ड, उनकी पूरी केवाईसी लगता है। प्लस बैंक का अपना एक खुद का फॉर्म होता है जिसे हम अकाउंट ओपनिंग फॉर्म बोलते हैं। तो ये डॉक्यूमेंटेशन आप देते हो तो बैंक में अकाउंट ओपन हो जाता है। और दोनों में से किसी भी अकाउंट में दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ मेंटेन नहीं करना है और आप मैक्सिमम 10 लाख तक जो अमाउंट में कैश रख सकते हो। दोनों अकाउंट की मैं बात करूँ तो कोई भी आपको एक्स्ट्रा या फिर कोई भी अलग प्रकार की किसी प्रकार की कोई चार्जेस नहीं है। दोनों में आपको जो है डेबिट कार्ड इशू होता है, दोनों में आपको जो है चेकबुक भी इशू होता है। टेन लिप्स की चेकबुक्स होती है, वो दोनों में इशू होता है। तो मैम फीचर्स की बात करें तो दोनों अकाउंट में मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि आपको कोई भी मैनेज जो है आपको यहाँ पे एवरेज बैलेंस को मेंटेन नहीं करना है और आप मैक्सिमम टेन लाख तक इसमें जो है अमाउंट रख सकते हो। अब हम बात करें दोस्तों चेकबुक्स की, तो पहला कदम जो होता है उसके अंदर भी चेकबुक अवेलेबल है और इसमें जो है टेन लिप्स की आपको चेकबुक दी जाती है in the name of minor under guardian. जैसा कि मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि बच्चे का नाम सोनू है और पिताजी का नाम मनीष कुमार है, तो सोनू अंडर गार्जियनशिप मनीष कुमार के नाम से आपको चेकबुक इशू कराया जाएगा। दूसरे अकाउंट की बात करें, पहली उड़ान की बात करें तो इसमें भी आपको चेकबुक इशू होता है और इसमें भी टेन लैब्स की चेकबुक इशू होता है और इसमें जो है माइनर जो है साइन कर सकता है यूनिफॉर्मली। इसका मतलब है कि मैंने आपको बताया कि जिनकी उम्र 10 साल से ऊपर है, जो पहले उड़ान अकाउंट खोलते हैं तो उसमें जो है चेकबुक पे जो है साइन है वो जो है बच्चा खुद कर सकता है जिनकी एज 10 साल से ऊपर है। पर यहाँ पे जो है अमाउंट के रेस्ट्रिक्शंस होती है, कुछ लिमिटेड अमाउंट तक ही वो चेकबुक में इशू करके जो है उससे विड्रॉ या कर सकते हैं। अब हम बात करें एटीएम कार्ड की, तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि यहाँ पे फोटो एटीएम कार्ड देते हैं जिसमें बच्चे की ऑलरेडी फोटो होती है, जो कि दोनों अकाउंट में जो है आपको दिया जाता है। मोबाइल बैंकिंग की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे जो व्यू राइट्स होता है ट्रांजैक्शंस का वो दिया जाता है पहला कदम अकाउंट में, जो आप अपने पेरेंट के साथ अंडर गार्डियनशिप में करते हो उसमें दिया जाता है। और ट्रांजैक्शन लिमिट जो होता है उसमें पर डे का टू थाउजेंड रुपीज़ का मैक्सिमम होता है, उससे ऊपर आप इंटरनेट बैंकिंग के थ्रू नहीं कर सकते हो। उसकी हम बात करें तो पहली उड़ान की, तो दोस्तों इसमें भी आपको व्यू के जो है ट्रांजैक्शन राइट दिए गए होते हैं और इसमें भी दो हज़ार रुपये का पर डे का जो है कैप यहाँ पे जो ऐड होता है, इससे ऊपर आप अमाउंट को यूज नहीं कर सकते हो। और साथ में दोस्तों ऑटो स्वीप जो फैसिलिटी होती है वो भी अकाउंट में प्रोवाइड करी जाती है। तो ये हो गए दोस्तों फीचर्स की बात। बाकी मैंने आपको बता दिया कि अकाउंट कैसे खोलना है, आपको ब्रांच जाके एप्लीकेशन फॉर्म देना है, डिटेल सबमिट करना है और जो भी अकाउंट जैसे कि आपका पहला कदम या फिर पहली बार आप अकाउंट खोलना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करना है और आप ईजिली अकाउंट ओपन कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों कोई भी इशू होता है, कोई भी परेशानी होता है माइनर अकाउंट के बारे में थ्रू SBI, तो आप मुझसे comment करके या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो। बाकी दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को Subscribe करना ना भूलें।